नमस्कार छात्रों, आज हम Bhartiya Arthvyavastha 1950 से 1990 तक का भाग एक अध्ययन करेंगे। इसमें हम मुख्य रूप से आर्थिक योजना के बारे में पढ़ेंगे। भारत 200 वर्षों की गुलामी के बाद सन 1947 में आज़ाद हुआ। राष्ट्र निर्माण में आर्थिक प्रणाली का चयन महत्वपूर्ण निर्णय था। अतः सरकार ने मिश्रित अर्थव्यवस्था प्रणाली का चयन किया, जो सर्वजन कल्याण के लिए प्रतिबद्ध था। केंद्रीय आर्थिक समस्याओं का निराकरण सरकार या केंद्रीय सत्ता द्वारा सुनियोजित ढंग से किया जाता है। इसके लिए विभिन्न तरीकों से अर्थव्यवस्था के आर्थिक क्रियाओं को नियंत्रित किया जा सकता है। समाजवादी अर्थव्यवस्था के अंतर्गत सरकार या केंद्रीय सत्ता उस अर्थव्यवस्था के सभी संसाधनों का नियंत्रण करती है और वस्तु और सेवाओं के उत्पादन, विनिमय तथा उपभोग से संबंधित सभी निर्णय लेती है। सभी महत्वपूर्ण आर्थिक क्रियाकलापों की योजना बनाती है। समाजवादी अर्थव्यवस्था के अंतर्गत सरकार या केंद्रीय सत्ता इस अर्थव्यवस्था के सभी संसाधनों का नियंत्रण करती है और वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन, विनिमय तथा उपभोग से संबंधित सभी निर्णय लेती है। सभी महत्वपूर्ण आर्थिक क्रियाकलापों की योजना बनाती है। बाजार अर्थव्यवस्था में सभी आर्थिक क्रियाओं का निराकरण बाजार में मांग एवं पूर्ति के आधार पर होता है। बाजार तंत्र में मांग एवं पूर्ति के आधार पर कीमत निर्धारण होता है और वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन, विनिमय तथा उपभोग इसी आधार पर होता है।
आज के युग में अर्थव्यवस्थाओं में दोनों प्रकार से आर्थिक क्रियाओं का निराकरण होता है। हम इसे मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। महत्वपूर्ण निर्णय सरकार द्वारा लिए जाते हैं और आर्थिक क्रियाओं का निराकरण बाजार द्वारा होता है, जिसे सरकार नियंत्रित करती है। भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था है। आर्थिक योजना। आर्थिक योजना सरकार द्वारा लिया जाने वाला निर्णय है, जिसमें हम निर्धारित समय में सीमित संसाधनों का प्रयोग करके उद्देश्यों की पूर्ति करते हैं। इसमें उद्देश्यों की पूर्ति के लिए विस्तृत योजना, कार्यक्रम और रणनीति की व्याख्या होती है। आर्थिक योजनाओं को प्रभावी बनाने के लिए भारतीय सरकार ने 1950 में योजना आयोग का गठन किया, जो अब नीति आयोग के नाम से जाना जाता है। योजना आयोग का उद्देश्य देश के मानव और भौतिक संसाधनों का सावधानीपूर्वक मूल्यांकन करना और संसाधनों का प्रभावी उपयोग करना था। पंचवर्षीय योजना के उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य आर्थिक समृद्धि, आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भरता, समानता। आर्थिक समृद्धि। आर्थिक विकास का तात्पर्य है कि देश के भीतर वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन क्षमता में वृद्धि। विकास का मतलब उत्पादक पूंजी का विस्तृत भंडार अथवा परिवहन और बैंकिंग जैसी सेवाओं का बड़ा आकार अथवा उत्पादक पूंजी और सेवाओं की दक्षता में वृद्धि। सकल घरेलू उत्पाद आर्थिक वृद्धि का अच्छा संकेतक है। अतः जीडीपी से निरंतर वृद्धि आर्थिक विकास को दर्शाता है। आधुनिकीकरण।
आधुनिकीकरण से तात्पर्य है नई तकनीक को अपनाना। आधुनिकीकरण का लक्ष्य नई तकनीक के उपयोग के माध्यम से वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन बढ़ाना है। आधुनिकीकरण इसका अर्थ सामाजिक दृष्टिकोण में परिवर्तन भी है, जिसका संबंध लिंग सशक्तिकरण और महिलाओं को समानता के अधिकार से है। आत्मनिर्भरता। आत्मनिर्भरता का तात्पर्य बाहरी सहायता की आवश्यकता से परहेज करना है। इसका सीधा मतलब है देश की संसाधनों के द्वारा विकास। आत्मनिर्भरता के नीति को दो कारणों से ज़रूरी समझा गया। विदेशों के ऊपर अपनी ज़रूरतों के लिए निर्भरता कम करना। जैसा कि हम जानते हैं कि भारत को हाल में ही आज़ादी मिली थी, अतः यह आवश्यक था कि हम खाद्यान्न के लिए विदेशी निर्भरता कम करें। बाहरी हस्तक्षेप से बचना। इस बात की आशंका थी कि आयातित खाद्य आपूर्ति, विदेशी प्रौद्योगिकी पर निर्भरता और विदेशी पूंजी हमारे देश में बाहरी हस्तक्षेप बढ़ा सकते हैं। समानता। समानता का तात्पर्य अमीर और गरीब के बीच की असमानता की दूरी कम करने से है। इसका मतलब यह है कि देश में वस्तुओं और सेवाओं का वितरण सभी वर्गों के बीच समान रूप से होना चाहिए। यह महत्वपूर्ण है कि आर्थिक संपन्नता का लाभ समाज के सभी वर्गों तक पहुँचे। समानता का उद्देश्य यह सुनिश्चित करता है कि आय के असमान वितरण घटें। समानता का मूल उद्देश्य मुख्यतः सभी लोगों का जीवन स्तर ऊपर उठाना है और सामाजिक न्याय को बढ़ावा देना है। कृषि क्षेत्र की नीतियाँ। भूमि सुधार। भूमि सुधार का तात्पर्य भूमि के स्वामित्व में परिवर्तन करना है। इसके दो पहलू हैं।
पहला, भूस्वामित्व की अधिकतम सीमा का निर्धारण। इसका उद्देश्य भूमि वितरण में समानता सुनिश्चित करना है। यह व्यक्ति के स्वामित्व वाली भूमि की निर्दिष्ट सीमाओं को तय करने को संदर्भित करता है। दूसरा, भूमि जोत का समेकन। यह कृषि की पैदावार बढ़ाने की दूसरी नीति है, जिसमें किसानों के भूमि के छोटे छोटे टुकड़ों को एकत्रित किया जाता है। भूमि सुधार के उद्देश्य। पहला, भूमि सुधार का मुख्य उद्देश्य मध्यवर्तियों का उन्मूलन एवं जमीन की जुताई करने वाले को मालिकाना हक देना है। दूसरा, जुताई करने वालों को मालिकाना हक देने से भूमि में निवेश बढ़ेगा और भूमि की उर्वरा शक्ति में भी वृद्धि होगी। तीसरा, भूमि के मालिकाना हक मिलने से भूस्वामी को उत्पादन एवं उत्पादकता बढ़ाने के लिए प्रोत्साहन मिलेगा। चौथा, भूमि सुधार से भूमि के वितरण में समानता आएगी और कुछ चुने हुए व्यक्तियों के बीच भूमि की सांद्रता में कमी आएगी। भूमि सुधार नीति का सूक्ष्म मूल्यांकन। सर्वप्रथम भूमि वितरण में समानता का उद्देश्य बिचौलियों के उन्मूलन से पूरी तरह नहीं हो सका। दूसरी, कुछ क्षेत्रों में जमींदारों ने कानून में खामियों का इस्तेमाल किया और ज़मीन पर स्वामित्व को बरकरार रखा। तीसरा, बड़े जमींदारों ने भूमि सुधार कानून को न्यायालय में चुनौती देकर इसके सफल क्रियान्वयन में बाधा उत्पन्न किया। भूमि सुधार केरल एवं पश्चिम बंगाल में सफल रहा, क्योंकि वहाँ की सरकार ज़्यादा प्रतिबद्ध थी। हरित क्रांति। हरित क्रांति से तात्पर्य खाद्यान्नों के उत्पादन में भारी वृद्धि से है।
विशेष रूप से सिंचाई सुविधाओं के साथ उन्नत किस्म के बीज, उर्वरक, कीटनाशक का उपयोग करके गेहूँ और चावल के उत्पादन में बड़ी वृद्धि की गई। हरित क्रांति की आवश्यकता के मुख्य कारण अथवा हरित क्रांति के उद्देश्य। कृषि उत्पादकता बहुत कम थी, जिसके कारण देश के खाद्यान्न के ज़बरदस्त उत्पादन को बढ़ाने की आवश्यकता थी। कृषि क्षेत्र में पुरानी पारंपरिक तकनीक का प्रयोग किया जाता था, अतः नई तकनीक का प्रयोग आवश्यक था। कृषि क्षेत्र में ठहराव आ गया था, जिसके कारण हरित क्रांति अत्यावश्यक हो गया था। हरित क्रांति दो चरणों में पूरा हुआ। हरित क्रांति का प्रथम चरण 1960 के मध्य से 1970 के मध्य तक चला था। इस चरण में इसका विस्तार पंजाब, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु जैसे समृद्ध प्रदेशों तक सीमित था। उन्नत किस्म के बीज का प्रयोग मुख्यतः गेहूँ के उत्पादन क्षेत्रों तक सीमित था। द्वितीय चरण 1970 के मध्य से 1980 के मध्य तक चला। उन्नत किस्म के बीज का प्रयोग और अधिक राज्यों तक फैला। द्वितीय चरण में इसका लाभ अन्य फ़सलों तक पहुँचा। हरित क्रांति के लाभ। सर्वप्रथम हरित क्रांति के कारण खाद्यान्न के उत्पादन में भारी वृद्धि हुई, जिसके परिणाम स्वरूप भारत ने खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भरता हासिल कर ली। भारत को अब खाद्यान्न के लिए अमेरिका या अन्य देशों पर निर्भर नहीं होना पड़ता था। हरित क्रांति के परिणाम स्वरूप विपणन योग्य अधिशेष का सृजन हुआ।
जिसका तात्पर्य है कि किसानों के पास उपभोग से अधिक अन्न का भंडार संग्रहित हो पाया। खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि के कारण सरकार भंडारण कर सकती है, जिसका उपयोग प्राकृतिक आपदाओं के समय किया जा सकता है। खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि के कारण कीमत में भारी गिरावट हुई, जिसका लाभ कम आय के व्यक्तियों को हुआ, जो अपनी आय का बड़ा हिस्सा अनाज पर खर्च करते थे। सब्सिडी के ऊपर विवाद। हरित क्रांति की तकनीक जोखिम से अछूता नहीं है। एक जोखिम यह था कि इसके परिणाम स्वरूप छोटे किसानों और बड़े किसानों के बीच आय की असमानता में वृद्धि होगी, क्योंकि कृषि से उत्पादक सामग्री में भारी निवेश की आवश्यकता होती है। उन्नत किस्म के फ़सलों में कीट हमले का बड़ा खतरा था, जो छोटे किसानों को बर्बाद कर सकता था। इन जोखिमों से बचाने के लिए सरकार किसानों को सस्ती ब्याज दर पर ऋण देती थी एवं उर्वरक पर सब्सिडी। उर्वरक सब्सिडी पर बहुत विवाद होता है। कुछ लोग इसके पक्ष में हैं तो कुछ लोग इसके खिलाफ। इसके पक्ष में निम्नलिखित बातें कही गई हैं। पहला, भारत में कृषि जोखिमों से भरा है, अतः सरकार को उर्वरक सब्सिडी इन जोखिमों से सुरक्षित रखने के लिए देना चाहिए। ज़्यादातर कृषक गरीब होते हैं, जो महंगे कृषि उत्पादकों को खरीदने में असमर्थ होते हैं, अतः सब्सिडी इनके लिए आवश्यक है। तीसरा, सब्सिडी हटाने से छोटे किसानों और बड़े किसानों के बीच आय की असमानता में वृद्धि होगी। उसी प्रकार सब्सिडी के खिलाफ निम्नलिखित तर्क दिए जाते हैं। सर्वप्रथम, कुछ अर्थशास्त्री ऐसा मानते हैं कि तकनीक का लाभ ज़्यादा मुनाफे के रूप में कमाने के बाद सब्सिडी को धीरे धीरे चरणबद्ध तरीके से खत्म कर देना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि सब्सिडी का लाभ गरीब और छोटे किसानों को न होकर उर्वरक उद्योगों को हुआ है, अतः सब्सिडी हटा लेना चाहिए। कृषि विकास का सूक्ष्म मूल्यांकन 1950 से 1990 की अवधि के बीच सबसे पहले भूमि सुधार एवं हरित क्रांति से कृषि के पैदावार में भारी वृद्धि हुई। हरित क्रांति के परिणाम स्वरूप भारत ने खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भरता हासिल कर ली। तीसरा 1950 से 1990 के बीच सकल घरेलू उत्पाद में कृषि क्षेत्र का योगदान घट गया, किंतु कृषि पर निर्भर रहने वाली जनसंख्या का प्रतिशत अभी भी 64.9 परसेंट था, जो ज़्यादा था। चौथी बात, औद्योगिक क्षेत्र और सेवा क्षेत्र कृषि में अधिशेष श्रम को अवशोषित करने में असमर्थ साबित हुआ। छात्रों, इस प्रकार इस वीडियो में हमने मुख्य रूप से भारत की अर्थव्यवस्था में जो नीतिगत फैसले लिए गए उनके बारे में पढ़ा। सर्वप्रथम हमने योजनाओं के बारे में पढ़ा, फिर हमने कृषि क्षेत्र की चुनौतियों और उपलब्धियों के बारे में अध्ययन किया। धन्यवाद।